C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर बयासी, Sabaq दस, नज़्म नौ-निहालो, नज़्म निगार शाद आरफी।
वतन गुलशन है, रंगीन फूल हो तुम, सफीना है वतन, मस्तूल हो तुम, बहुत प्यारे हो तुम, मकबूल हो तुम, तुम्ही से रौनक कौम वतन है। वतन वालों को अपना भाई जानो, मोहब्बत में तास्सुब की ना मानो, रहो मिलजुल के झगड़े की ना ठानो, चमन फूलों के जमघट तक चमन है।
सफ़ा नंबर तिरासी।
ज़ईफ़ों को सहारा दो संभालो, गरीबों की मदद करके दुआ लो, कोई फिरका हो सीने से लगा लो, चमन में एक जा सर्वो सुमन है। करोगे इस नसीहत पर अमल तुम, मेरा ज़िम्मा के जाओगे संभल तुम, मियाँ मेहनत करो पाओगे फल तुम, ये दुनिया में तरक्की का चलन है।
शाद आरफी। सफ़ा नंबर चौरासी, मश्क, लफ्ज़ और मानी।
गुलशन,
बाग,
सफीना,
कश्ती, जहाज़।
मकबूल,
पसंदीदा, सबका प्यारा।
मस्तूल,
जहाज़ या कश्ती का लकड़ी से तैयार किया हुआ वो खंबा जिससे कपड़ा बांधकर बादबान बनाया जाता है।
रौनक,
चहल पहल, चमक दमक, आबोताब।
तासुब,
तंग नजरी, नाइंसाफ़ी, कौम, मज़हब या ज़ात पात की बुनियाद पर लोगों के दरमियान फ़र्क करना।
सर्व,
एक लंबा खूबसूरत दरख्त।
सुमन,
चंबेली,
ज़ईफ़,
कमज़ोर, बूढ़ा, उम्र रसीदा।
फ़िरका।
कौमी, नस्ली या मजहबी गिरोह। गौर कीजिए।
हिंदुस्तान हमारा वतन है। शायर ने वतन को गुलशन और सफीना कहा है और मुल्क के नौनिहालों को रंगीन फूल और मस्तूल कहा है। न फूलों के बगैर गुलशन में रंगीनी और दिलकशी पैदा हो सकती है और न मस्तूल के बगैर कश्ती का चलना मुमकिन है। इसका मतलब ये हुआ कि वतन की रौनक, तरक्की और खुशहाली का सारा दारोमदार उसके नौनिहालों पर है।
सफ़ा नंबर पिचासी।
इसलिए नौनिहालों को ये सोचना चाहिए कि उन्हें अपने वतन की बेहतरी के लिए क्या करना है और क्या नहीं करना है। नज़्म के तीसरे बंद के आखिरी मिसरे में शायर ने एक जा सर्वो सुमन है लिखा है।
सर्व और सुमन दो चीज़ें हैं, इसलिए कायदे के मुताबिक यहाँ सर्वसुमन है। होना चाहिए था, लेकिन शायरी में कभी कभी ज़रूरत की बिना पर कायदे के खिलाफ भी लफ्ज़ों का इस्तेमाल कर लिया जाता है। नस्र में ऐसा करना सही नहीं।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, शायर ने रौनक कौम वतन किसे कहा है?
दो, चमन फूलों के जमघट तक चमन है, से क्या मुराद है?
तीन, शायर ने किस नसीहत पर अमल करने की ताकीद की है?
चार, दुनिया में तरक्की किस तरह की जा सकती है? नज्म में ऐसे जमा अल्फाज चुनकर जिनके आखिर में वाव नून गुन्ना लगा हो, दी हुई जगहों में लिखिए। दिए हुए मिसरों को मुकम्मल कीजिए।
वतन वालों को अपना खाली जगह जानो।
मोहब्बत में खाली जगह की न मानो।
रहो मिलजुल के खाली जगह की ना ठानो।
चमन फूलों के जमघट तक खाली जगह है।
ज़ईफ़ों को खाली जगह दो संभालो।
गरीबों की मदद करके खाली जगह लो।
कोई फिरका हो खाली जगह से लगा लो।
चमन में एक जा सर्वो खाली जगह है। सफ़ा नंबर छियासी। यहाँ कुछ फेल दिए गए हैं, उन्हें जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
लिखा, मनाया, करो, दौड़ा, संभाला।
यहाँ लिखे हुए लफ्ज़ों का इमला दुरुस्त कीजिए।
वाओ, ते, नून, वतन, सीन, पे, दो चश्मी है, छोटी ये, नून, छोटी है। सफीना, फे, रे, काफ, छोटी है। फिरका, जोए, ऐन, छोटी ये, फे, वाओ, नून गुन्ना, ज़गीफ़ों। गाफ, लाम, सीन, नून, गुलसन। नून, सीन, छोटी ये, छोटी है, ते, नसीहत।
यहाँ तस्वीरों में एक चाँद, एक दरख्त, एक फूल, एक बत्तख और एक झोपड़ी दिखाई गई है। इन तस्वीरों में रंग भरिए। सफ़ा नंबर सतासी। बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
सर्व, तासुब, सफीना, अमल, मस्तूल।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.